सबी दर्सकों को नमस्कार टेक्निकल सीवजी निसाज चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं कि अंडर ग्राउंड वायर कैसे डालते हैं और साथ साथ आप से ये भी बात करेंगे कि बहुत सारे जो लोग हैं कस्ट्रमर हैं हमसे सवाल करते हैं क्वेस्चन करते हैं उनके आज मैं इस वीडियो के जरिये कुछ जवाब देना चाहूंगा सबसे पहले यहां पे आपको दिखा देते हैं कि हम यहां पे अंडर ग्राउंड वायरिंग कर रहे हैं और अंडर ग्राउंड वायरिंग करने के लिए आपका एक जो ट्रेनिंग है जो प्रेक्टिकल है वो होना बहुत ज़रूरी है अगर आप नए electrician है या नए wireman है या electrician बनना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही important है और आज की जो बाते हैं आपके साथ share करूँगा वो भी आपके लिए बहुत ही important है अगर आप ग्रामिण छेत्री है, wireman है, electrician है तो ग्रामिण छेत्र की जो wiring होती है वो इतनी बड़ी इस्तर की नहीं होती है और हम जब छेत्र में wiring करते हैं तो जो एक बार कर देते हैं उसी हिसाफ से करते रहते हैं और यही wiring अगर आप city में चले जाते हैं और city में अगर wiring करते हैं तो city से और ग्रामरी छेतर से बहुत ही अंतर होता है wiring करने का यह आपको खास करके जानकारी होनी चाहिए और अगर आप बड़े इस तर पर wiring करना चाहते हैं जैसे के आप city के अंदर wiring करना चाहते हैं बड़ी बिल्डिंग का काम लेना चाहते हैं तो पिर आपके पास degree या diploma हो कोर्स कहां किया है कितने जिनों से आप वाइरिंग का काम कर रहा है इसलिए कि आपको कितना वाइरिंग करने का नौलेज है यह जानकारी आपसे जो कस्टंबर है जो आपको काम देना चाहता है वो आपसे wiring की है या कहीं पे piping wiring की है या ओपन wiring की है उसके पिछे में वो पूछेंगे और आप ने अगर उनको दिखा दिया कि ये हमारा काम है और इस तरह से हम काम करते हैं और आप उन्हें अगर संतोष्ट कर देते हैं अपने काम से तो आपको काम मिलेगा अन्य था ग्राउंड वाइरिंग कर रहे हैं और सब से पहले हमको स्लेप में पाइप डालना है अगर प्रोपर तरीके से सही तरीके से हम स्लेप में पाइप डालते हैं तो पहली हमारी जो परिक्षा होती है वही होती है दूसरा स्लेप खुलने के बाद में आपको जिरी कटी करके और जी आई के जब बोड बिठाते हैं तो बोडों को भी आपको मसाले के साथ बढ़ियां सीधा एकदम वाटर लेबल में बिठाना है इसके बाद तीसरा वायर डालने का काम रहता है जो आप देख रहे हैं यहां देख सकते हैं यह हमने वायर डाला है यहां बोड में चैसे और को डाल के किस तरह से बोड में ले जाना है कितना mm का वायर डालना है यह जानकारी हमको होना बहुत जरूरी यहां जितने GI के बोड बैटे हैं सब आउट है टेड़े हैं इसलिए आपको पहले ही मसाले से जाम कर देना है तो आपके काम में जो है सफाई रहेगी और काम में अगर सफाई रहती है यानि कि फिनिसिंग रहती है दिखने में अच्छा दिखता है तो फिर काम आपको बहुत मिलता है नहीं तो फिर आपको काम मिलने में दिकत इसलिए हुआ करती है तो अपने काम में आप सफाई रखें और जो भी काम करें अच्छी तरह से करें प्रॉ बींदो